पत्नी मैं तुमसे नराज हूँ पत्नी अभी तो सोड़ी बोला मैंने अब क्या हो गया पत्नी वही तो तुमने सोड़ी बोलकर मेरे लड़ाई वाले मूड का सत्यानयास कर दिया पत्नी अभी तक बेहोस है पत्नी अगर मैं दो चार दिन आपको नहीं दिखू तो आपको कैसा लगेगा पती मन ही मन बहुत खुश हुआ और बोला बहुत अच्छा लगेगा फिर क्या था पात दिन तक उसे पत्नी नहीं दिखी छटे दिन जब थोड़ी सुजन कम हुई तब जाके थोड़ी थोड़ी दिखी पती आज बाहर खाना खाएंगे पत्नी खुशी में ठीक है मैं जल्दी से तयार हो जाती हूँ पती ठीक है मैं बाहर चटाई बिखाता हूँ दारू पाटी के बाद पती ने पत्नी को फोन किया आज घर नहीं आ सकता गारी का स्टेरिंग ब्रेक गेर सब चोरी हो गया है एक घंटे बाद पती का फिर फोन आया और बोला थोड़ी देर में आ रहा हूँ गलती से पिखली सीट पर बैठ गया था एक महान महिला की कलम से गड़मी में कितना ही गन्ने वाला रस निम्बू पानी आम पन्ना छास दही लस्टी पीलो ठंड़क तो पती से लड़कर ही आती है साधी सुदा आदमी जब उदास होते हैं तो दोस्त पूछते हैं क्या हुआ जवाब कुछ नहीं यार तेरी भावी से कहा सुनी हो गई जबकि कहा कुछ नहीं होता सिर्फ सुनी होती है पती कुछ दिनों से बुझी बुझी सी लग रही हो डॉक्टर को दिखा लो पत्ली दिखाया था पती फिर डॉक्टर ने क्या बताया? पतली खून में शोपिंग की कमी बताये है दूसरे देश जा रहा हूँ पतली दुबाई जाओ तो गहने भेजना फ्रांस जाओ तो पर्भ्यूम भेजना पतली नरक जाओ तो क्या भेजूं बस अपना वीडियो भेजना हम भी तो देखें बीवी को सताने वाले किस हाल में हैं तबियत खड़ाब थी ना कोई दवा ना कोई तावीज काम आया फोन करके बिमार बीवी पती से लड़ी फिर जाके थोड़ा आराम आया पत्नी और सुर्ज में क्या समानता है आप दोनों को घूर कर नहीं देख सकते पत्नी ने सब्जी बनाई और उसकी फोटो फेस्बुक पर अफ्लोड कर दी पती जब खाना खाने बैठा तो बोला ये सब्जी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है पत्नी पांसो तीस लोगों ने इस सब्जी को लाइक किया और दोसो पचासी ने तो कमेंट में यमी भी लिखा लेकिन तुम्हारे तो अपने ही नखरे हैं अगर आपकी पत्नी दो सीम वाला फोन चलाती है तो उसका नाम केवल वाइफ के नाम से सेव करें वाइफ वन और वाइफ टू के नाम से कभी नहीं ये सलाह आई सीउ में भरती रमेश भाई ने दी है तुमको देखा तो यह खाया लाया लीज हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए